बीच मैदान Lucknow के खिलाड़ी ने खोया आपा, राहुल के हथियार ने दी मैदान पर गाली, अब लगेगा Lucknow के खिलाड़ी पर बैन। दोस्तों इस IPL जिस तरह से खिलाड़ियों का प्रदर्शन रहा है वो टूर्नामेंट के रोमांच को बढ़ा रहा है, लेकिन इस सीजन कुछ खिलाड़ी ऐसे भी हैं जिन्होंने मैदान पर मर्यादा तोड़ी है। ये वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने मैदान पर ऐसा कांड किया है जिससे क्रिकेट शर्मसार हुआ है। ये वो खिलाड़ी हैं जो मैदान पर सीमाएं तोड़ रहे हैं। दरअसल इस IPL Lucknow के खिलाड़ी ने आरसीबी के खिलाफ मैच में मैदान पर सारी मर्यादाएं तोड़ डाली और बीच मैदान गाली दे दी। आपको ज्यादा इंतजार ना कराते हुए पूरा मामला बताते हैं। IPL 2022 में Lucknow सुपर जायंट्स और Royal challengers Bangalore के मुकाबले में Lucknow के ऑलराउंडर Marcus Stoinis 19वें ओवर में जब जॉश हेजलवुड की गेंद पर बोल्ड हुए तो उन्होंने जोर से चिल्लाकर गाली दी। उनके अपशब्द स्टंप माइक में दर्ज हो गए। स्टोइनिस से ये गाली सुनकर हर कोई हैरान था। अब हर कोई यही सोच रहा है कि स्टोइनिस ने जो ये बीच मैदान गाली दी उसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ेगा या फिर उन पर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि माना जा रहा है कि स्टोइनिस पर कार्रवाई हो सकती है और IPL की आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में जुर्माना लग सकता है। Marcus Stoinis के गाली देने का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। बोल्ड हुए और गाली दे बैठे स्टोइनिस। दरअसल एक वक्त पर Lucknow को जीत के लिए 12 गेंद में 34 रन की जरूरत थी। क्रीज पर Marcus Stoinis और जेसन होल्डर थे। 19वां ओवर फेंकने की जिम्मेदारी जोश हेजलवुड को मिली। ओवर की पहली गेंद ऑफ साइड में काफी बार रही, लेकिन अंपायर क्रिस गैफनी ने इसे वाइड नहीं दिया। इस पर स्टोइनिस काफी नाखुश दिखे और उसके बाद 19वें ओवर की दूसरी गेंद पर Marcus Stoinis ने फिर से सफल किया, लेकिन गेंद फुल लेंथ पर रही और अंदरूनी किनारा लेकर उनके स्टंप्स बिखेर गई। इस पर Marcus Stoinis के सब्र का बांध टूट गया। वो जोर से चिल्लाए और गाली दे बैठे। हो सकता है कि स्टोइनिस ने खुद के लिए ही ये अपशब्द कहे हों या फिर उनके निशाने पर एम्पायर रहे हो। वो काफी गुस्से में दिख रहे थे और बल्ला तक फेंकने को तैयार थे। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि स्टोइनिस की इस हरकत के लिए उन पर क्या कोई जुर्माना या एक्शन लिया जा सकता है या फिर उन्हें वार्निंग देकर इस बार छोड़ दिया जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही Cricket Sutra को सब्सक्राइब कीजिए। नोटिफिकेशन की घंटी बजाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।